हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? फिर से एक बार स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में careerbhai में। दोस्तों आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि एक Project Manager की जॉब responsibilities क्या होती हैं, उनको किन कार्यों का निर्वहन करना पड़ता है। तो दोस्तों इस सभी के बारे में हम डिटेल से जानेंगे, लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का है, आपको चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों एक इन शॉर्ट अगर बताने की कोशिश करूँ तो Project Manager जो है वो पूरे प्रोजेक्ट को एक तरीके से हम कहें कि ऐसे रिंग मास्टर जैसा होता है कि सारे प्रोजेक्ट को वही मैनेज करता है। प्रोजेक्ट के अंदर कुछ प्रॉब्लम आ रहे हैं उनको सॉल्व करना है, टीम को मैनेज करना है, क्लाइंट के साथ कोऑर्डिनेशन बना करके रखना है, बजट के बारे में ध्यान देना है। तो एक तरीके से अगर देखा जाए तो वो पूरे प्रोजेक्ट का चालक वही होता है Project Manager. तो वो सब कुछ मैनेज करता है, इसीलिए उसके पोस्ट की जो नाम है वो है Project Manager. तो अब एक एक करके जो है वो इनकी responsibilities हम जान लेते हैं ताकि हमें बेहतर ढंग से समझ में आ जाए। सबसे पहली बात तो कोऑर्डिनेशन। तो कोऑर्डिनेशन केवल आपको आपके स्टाफ के साथ नहीं रखना है, जो थर्ड पार्टीज़ या वेंडर्स हैं जो कि उस प्रोजेक्ट के लिए आपको कुछ रॉ मटेरियल वगैरह सप्लाई कर रहे हैं, तो उनके साथ भी कोऑर्डिनेशन बना करके रखना पड़ता है ताकि सारे प्रोजेक्ट का जो काम है वो बिल्कुल फ्लॉलेस चलता रहे और कहीं भी उसमें जो है वो रोक ना लगे। दूसरी बात ये है कि ये इंश्योर करना होता है इन लोगों को कि सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं वो बिल्कुल ठीक तरीके से वहाँ पर डिलीवर हो रहे हैं, उसके अंदर कोई खामियां नहीं है, बिल्कुल सही सही काम हुआ है या नहीं। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि जो भी काम हुआ है वो बजट के अंदर हुआ है या नहीं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि बजट का बहुत ध्यान रखना पड़ता है कि कहीं भी प्रोजेक्ट जो है वो ओवर द बजट ना हो जाए। इसके अलावा दोस्तों प्रोजेक्ट को एक जो है वो स्कोप वहाँ पर दिखाना लोगों को, या एक स्कोप तैयार करना, उसके अंदर सारे स्टेक होल्डर्स को भी इन्वॉल्व करना और प्रोजेक्ट की जो है वो फिजिबिलिटी का वहाँ पर टेस्ट करना, ये भी इनका काम होता है। तो अगर आसान शब्दों में कहा जाए तो सारे स्टेक होल्डर्स को वहाँ पर इन्वॉल्व करके उस प्रोजेक्ट का क्या दौरा है, कितना बड़ा ये प्रोजेक्ट है, इसके अंदर क्या-क्या होना है और क्या ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है, और अगर प्रैक्टिकली करने जाए तो इसके अंदर क्या-क्या मुश्किलें आ सकती है, कौन से चैलेंजेस आ सकते हैं, इस सभी के बारे में चर्चा करना और स्टेक होल्डर्स को वहाँ पर अपने विश्वास में लेकर के उनके साथ बात करना, ये भी इनका काम होता है। इसके अलावा आपकी जो रिसोर्सेस है उसकी अवेलेबिलिटी है या नहीं, इसको इंश्योर करना और साथ ही साथ वहाँ पर पूरे प्रोजेक्ट का जो है वो एक पूरा प्लान बनाना जिससे कि आप प्रोजेक्ट की पूरी जो सक्सेस है या हम कहें कि प्रोग्रेस है उसको आप माप सके। तो उसके लिए एक पूरा प्लान ये लोग बनाते हैं कि किस तरीके से हम प्रोजेक्ट की प्रोग्रेस को वहाँ पर माप सकते हैं, कहाँ तक पहुँच, प्रोजेक्ट पहुँचा है ये हम जान सकते हैं। तो उसके लिए पूरा प्लानिंग करना ये भी इनका काम होता है। इसके अलावा अलग-अलग वेरिफिकेशन टेक्निक्स होती हैं, उनका इस्तेमाल करके यहाँ पर प्रोजेक्ट का बजट, प्रोजेक्ट का स्कोप, ये सारी चीज़ें जो है वो ये लोग मापते रहते हैं, उसके ऊपर ट्रैक रखते हैं। इसके अलावा कॉस्ट का भी ये लोग इसी के थ्रू ध्यान रखते हैं कि कहीं प्रोजेक्ट ओवर द बजट तो नहीं हो रहा है। इसके अलावा दोस्तों प्रोजेक्ट परफॉर्मेंस टूल्स होते हैं, इनका यहाँ पर इस्तेमाल करके प्रोजेक्ट का परफॉर्मेंस कैसा रहा है ये भी ये लोग वहाँ पर मापते हैं कि ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुल रहा है या अनसक्सेसफुल रहा है, ये सब कुछ उनको उन्हीं सॉफ्टवेयर्स के ज़रिए पता चलता है। इसके अलावा अगर कोई मेजर इशू आता है तो मैनेजमेंट और क्लाइंट के पास एस्केलेट करना उसको, ये भी इनका काम होता है। अगर उनको ऐसा लगता है कि ये जो प्रॉब्लम है ये हमारे लेवल पर हम नहीं सुलझा सकते हैं, इसको काफ़ी ज़्यादा अथॉरिटी की ज़रूरत पड़ेगी, तो उसको जो है वो आपको एस्केलेट करना होता है, हायर अथॉरिटीज़ को भी इसके अंदर इन्वॉल्व करना होता है। इसके अलावा दोस्तों जो आपके क्लाइंट्स और स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ अच्छा खासा तालमेल बिठा करके रखना, अच्छे रिलेशंस बना करके रखना, कोलैबोरेशन रखना, तो ये सारी चीज़ें वहाँ पर उनको करनी पड़ती है। इसके अलावा दोस्तों रिस्क मैनेजमेंट भी इनको देखना पड़ता है ताकि प्रोजेक्ट के अंदर कम से कम वहाँ पर रिस्क हो, तो ये भी इनकी जिम्मेदारी होती है कि कम से कम रिस्क में प्रोजेक्ट जो है वो कंप्लीट हो जाए। और आखिरी बात जो है वो ये है कि यहाँ पर जो भी कोई प्रोजेक्ट बन रहे हैं उन सभी का डॉक्यूमेंटेशन बनाना, ये भी इनका काम होता है। तो उसके सारे अप्रोप्रिएट डॉक्यूमेंटेशन और रिपोर्ट्स वगैरह बनाना ताकि आगे चलकर अगर उसमें से कुछ रिकॉर्ड उनको देखना हो हायर अथॉरिटीज़ को तो वो आसानी से देख सकें। तो ये सारी ड्यूटीज जो हैं वो एक Project Manager को निभानी होती है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।